Hello everyone, welcome to my channel. आज चलिए बिना प्याज लहसुन के सीरीज़ में बनाते हैं shahi paneer. प्याज लहसुन है नहीं, लेकिन आप देख सकते हैं कितना रिच क्रीमी ग्रेवी है, बहुत ही खुशबूदार है, फ्लेवरफुल ग्रेवी है। इसे आप पार्टी में भी साइड डिश के तौर पर सर्व कर सकते हैं, बहुत अच्छी लगेगी। और ये तो गारंटी है कि लोग आपकी तारीफ़ के पुल बांधेंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। और बनाना भी बहुत आसान है, ज़्यादा सामग्री की ज़रूरत नहीं है। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए तीन बड़े चम्मच टूटे हुए मैंने लिया। आप अगर साबुत ले रहे हैं तो बारह ले ले, बारह काजू। इसे हमें पीस लेना है। आप चाहे तो गर्म पानी में या गर्म दूध में भिगो के भी रख सकते हैं। मैंने ड्राई ग्राइंड कर लिया है। और दो बड़े चम्मच खसखस, और हम लेंगे दो छोटे चम्मच मेलन सीड या खरबूजे के बीज। इसको पहले सूखा पीस लेते हैं। आप जैसे मैंने कहा आप भिगो के भी रख सकते हैं गर्म पानी या गर्म दूध में। साइड को थोड़ा सा स्क्रैप कर ले, एक बार सूखा पीस लिया, साइड को स्क्रैप करके इसमें तीन से चार बड़े चम्मच हम पानी मिलाएंगे कि बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बन जाए। इसमें थोड़ा सा पानी मिला दीजिए और बिल्कुल बारीक स्मूथ पेस्ट बना लीजिए। पेस्ट बना के इसको हम निकाल के रख लेंगे। इसी ग्राइंडर जार का हम यूज़ करेंगे। एक कटोरे में निकाल के रख दिया। अब इसी ग्राइंडर जार में कुछ ब्लेंड करेंगे। इसके लिए लेंगे पहले दो बड़े चम्मच दही ले लेते हैं। गाढ़ी दही लीजिए, बात पानी वाला नहीं हो, गाढ़ी दही दो बड़े चम्मच। और लेंगे दो बड़े चम्मच क्रीम या घर की दूध वाली जो मलाई होती है वही ले लीजिए। फ्रेश क्रीम ना हो तो मलाई ले लीजिए। दो बड़े चम्मच मलाई। और लेंगे दो बड़े चम्मच मावा। ये घर का बना मावा है, मावा है खोया। आप खोया बाजार का भी ले सकते हैं ग्रेट करके। इन तीनों को अच्छे से एक ज़्यादा नहीं ब्लेंड करना है क्योंकि इसमें मलाई है, फिर मक्खन निकल जाएगा। तो एक बार ब्लेंड करके आप कटोरे में निकाल लीजिए कि स्मूथ हो जाए मिक्सर। अब मस, इसी जार में मसाले का पेस्ट बनाएंगे। एक इंच का टुकड़ा अदरक ले लेते हैं, तीन छोटी इलायची और तीन लौंग लेंगे। खुशबू बहुत अच्छी आएगी इससे। पीसे पीसे पीस के डालेंगे, बिल्कुल स्मूथ हमें ग्रेवी चाहिए इसलिए हम तड़के में नहीं डालेंगे। और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, और डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च अब आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए, आपको ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा ज़्यादा डालिए। मैंने दो डाले हैं, दो हरी मिर्च और एक टमाटर कटा हुआ डाल दें, एक मीडियम साइज़ का टमाटर कटा हुआ डाल दें और सबको मिलाकर एक स्मूथ पेस्ट बना लें। टमाटर है इसका पानी, इसलिए पानी की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही स्मूथ पेस्ट बना लें। अब एक कढ़ाई या पैन में दो बड़े चम्मच तेल गरम करें। उसमें जो हमने टमाटर, हरी मिर्च, अदरक और छोटी इलायची, दालचीनी, लौंग का पेस्ट बनाया था उसको डाल देते हैं।
इसके साथ सारे सूखे मसाले डालेंगे हम, लेकिन तेल अलग होने तक हमें मसालों को भूनना है। पहले हम डालेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर और वन फोर्थ चम्मच हल्दी, हल्दी पाउडर वन फोर्थ छोटा चम्मच, वन फोर्थ टीस्पून। और डालेंगे वन फोर्थ टीस्पून या वन फोर्थ छोटा चम्मच गरम मसाला। बाद में हम आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर मिलाएंगे, वो चाहे तो आप अभी भी मिला सकते हैं अगर डालना हो तो। अगर लाल मिर्च नहीं मिलाना चाहते तो मत डालें। अब इसको तेल अलग होने तक, ये देखिए तेल अलग हो गया। अब हमने जो काजू, मेलन सीड या खरबूजे के बीज और खसखस पीस के रखा था उसको डाल देंगे। अब इसको भी तेल अलग होने तक एक बार और भून लेंगे अच्छे से मसाले। मीडियम टू लो फ्लेम ही रखें अच्छे से। ये देखिए तेल अलग होने लगा है। अब बिल्कुल लो कर दे या फ्लेम बंद कर दे, लेकर ये दही, मावा और फ्रेश क्रीम या मलाई वाला जो मिक्सर है उसको डालेंगे और बिल्कुल लो करके लो फ्लेम पे सीमर पे हमें इसे मसालों को भूनना है कि पानी बिल्कुल सूख जाए। जब सूखा हो जाएगा, बिल्कुल सुखाना है इसको और बिल्कुल धीमी रखें क्योंकि दही डाला है हमने, दही फटने का डर रहेगा। और हिलाते रहे कि नीचे से लगे ना, छोड़े ना इसको। बिल्कुल धीमी आंच पे हिलाते हुए इसको सूखने तक भून ले मसालों को अच्छे से। आप जितनी धीमी आंच पे करेंगे उतना आपका टेस्टी बनेगा। आपको अभी पता चल, अगर बनाएंगे तो प-, आपको खुशबू इतनी प-, पहले ही पता चल जाएगा कि इतनी अच्छी खुशबू है और टेस्ट तो अच्छा आएगा ही। Shahi है तो बिल्कुल Shahi तरीके से ही बनेगा और टेस्ट भी Shahi आएगा। और आपको टेस्ट रेसिपी link नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और link में और भी काफ़ी सारे paneer की रेसिपी भी मिल जाएंगे आपको। अब इसमें हम डालेंगे मस-, पूरा सूख गया मसाला। अब एक कप पानी। अब पानी थोड़ा ज़्यादा कम अपने हिसाब से डाल सकते हैं, हमें ग्रे-, गाढ़ी ग्रेवी चाहिए तो हम एक कप ही पानी डाला है हमने। एक कप पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लें कि मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए, एक सार हो जाए, बिल्कुल स्मूथ हो जाना है। पूरा अच्छे से मिक्स कर लिया। अब 200 ग्राम हमने कटा हुआ paneer लिया है। 200 ग्राम paneer लेके अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे हमने डा-, हमें डालना है नमक, स्वादानुसार नमक डालें। हमने थोड़ा सा चीनी भी मिलाया है, one fourth to half teaspoon. मैंने वन फोर्थ टी स्पून चीनी मिलाया है। आप चीनी ऑप्शनल है पर चुटकी भर तो ज़रूर मिलाएं।
वन फोर्थ से हाफ़ टी स्पून आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिलाएँ। अब थोड़ा फ्लेम को बढ़ा दे, बॉयल होना है इसको, पहले एक बार बॉयल कर ले, बॉयल होने लगे अच्छे से मिक्स कर ले। अब इसमें हम आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आप चाहे तो मसाले जब भून रहे थे तभी पहले ही डाल दे। मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाला। और आप बच्चों के लिए बना रहे हैं, नहीं डालना है तो स्किप भी कर सकते हैं लाल मिर्च, आपको नहीं खाना है तो। तो अच्छे से मिक्स करके और जब बॉयल होने लगेगा तो हम फ्लेम को बिल्कुल कम कर देंगे। सीमर पे पाँच से छः मिनट हमें इसे कुक करना है और बीच बीच में हिलाते रहे, एक आध बार हिला ले बीच में। ये देखिए पाँच छः मिनट छः मिनट हो गया, ये बिल्कुल गाढ़ी ग्रेवी बन गई हमारी। अब हम जिसमें डालेंगे one fourth tea spoon, one fourth छोटा चम्मच छोटी इलायची का पाउडर। अब अच्छे से मिक्स करके एक बार चेक कर ले नमक वगैरह सही है कि नहीं, नहीं तो मिक्स कर दोबारा डाल दे। ये हमारा तैयार है, स्टोव ऑफ कर ले। बिल्कुल देखिए गाढ़ी क्रीमी ग्रेवी तैयार है। प्याज लहसुन है नहीं, लेकिन कितनी रिच क्रीमी लग रही है। इसको आप पुलाव, पराठा, पूड़ी किसी के साथ भी, नान किसके साथ भी सर्व कर सकते हैं। पुलाव के साथ भी तो बहुत अच्छा लगता है। और इसको आप गार्निश कर दे, अच्छे से सजा दे, हरा धनिया, काजू, आप चाहे तो फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं ऊपर से। मैंने आज डाला नहीं, वैसे डालती हूँ। ऊपर से सजाने के लिए फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे गर्मा गर्म सर्व करें और आप देख सकते हैं जिसको भी सर्व करेंगे सबको बहुत पसंद आएगी, उंगलियां चाट के खाएंगे सब और आपकी तारीफ़ के पुल बांधेंगे। तो ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में भी शेयर करें। Thank you, thank you everyone.